Hello learners, welcome to ideology और इस वीडियो के तुरू हम स्टार्ट करेंगे आपका The Living World, ओके सो यह चाप्टर फॉर्स्ट है आपकी क्लास 11 Biology का, सो यहाँ पर यह फॉर्स्ट पार्ट है The Living World का और इससे हम competitive level का Living World पढ़ने वाले हैं, तो स्टार्ट करते हैं देखो यहाँ पर जो Living World है यह पूरा ही चाप्टर आपको बताता है Explanation Living Being का यानि की कोई भी Living Organism क्या क्या उसके अंदर Features पाए जाते हैं और कुछ Properties के बारे में हम पढ़ने वाले हैं पूरे ही चाप्टर में तो यहाँ पर देखो प्लाँ के बारे में हम बात करने वाले हैं किसी daher माइक्रोओगानिजम यहाँ स्टार्ट करते हैं कि यहाँ पर भी चाप स्टार्ट करते हैं चाहिका बाद अनदर हम पढ़ेंगे और माइन सब मामल की घृशन बात करते हैं कि अपके इंभ वी आते हैं यहां पर हम start करते हैं आपके 5 characters से जो कि आपके किसी भी living organism में पाया जाते हैं और यही आपके ncrt में देरखे हैं सबसे पहले है आपकी growth तो कोई भी organism grow करेगा अगर वो living होगा तो reproduce करेगा obviously अगर वो living होगा तो consciousness, consciousness क्या होता है जैसे कि आप differentiate कर पाए होट अगर आपके hand से कोई बहुत जादा cold चीज़े से कि eyes touch होई है तो आपको feel होगा कि वो बहुत जादा cold है या फिर आपकी body में कहीं pain हो रहा है तो आप उसके लिए conscious हो या कोई भी चीज़ आपको hurt कर रही है वो आपकी consciousness को define कर रहा है आपके आस पास का environment कैसा है ये सब कुछ आपकी consciousness पे define करता है या पर consciousness हमें देखने करे मिलती है किसी भी living organism के अंदर then metabolism Metabolism के होता है किसी भी organism के अंदर बहुत सारे chemicals मिलते हैं जिसके हमारे अंदर भी example ले लेते हैं हमारा तो हमारे अंदर में भी दो process साथ साथ चलती है catabolism combination है anabolism और catabolism anabolism के होता है anabolism वो प्रोसेस है जिसमें कि दो molecule add होते है ओके और यहां पे catabolism के process है यह जो एक molecule है दो part में divide हो जाता है तो catabolism तो cutting का काम हो गया और anabolism के हो गया addition का काम हो गया okay so addition होगा तो it is anabolism और catabolism क्या है cutting so यहां पे दोनों का combination आपको बता रहा है metabolism तो कोई भी organism हो living organism उसके अंदर हमें क्या देखने के लिए मिलता है metabolism then ability to self-replicate और cell organization यानि कि कोई भी organism self-replicate करेगा और उसके अंदर एक अच्छा खासा cell organization मिल रहा है यानि कि हर cell का एक particular function है और वो एक particular space में divide कर रहा है okay so आपको यहां देखने के लिए मिलता है वह हम एक feature को अच्छी तरीके से पढ़ लेता है start करते है growth से so कोई भी organism grow करता है different अलग-अलग तरीके से NCRT के according जो भी twin character है growth का वो क्या है कोई भी cell mass भी increase करे और किसी भी organism का जो cell का number increase करे इसे हम बोलते है twin character of growth यह previous year question है twin character of growth क्या होता है so increase in cell mass and increase in cell number यह बहुत important है mass और यहां पर number right अब move करते है आगे तो देखो यहां पर यह जो growth है यह metabolism का हिस्सा है यानि कि जब किसी भी organism की body में ज़ादा होगा यानि कि जो production है cells का वो ज़ादा होगा catabolism से destruction से destruction की process है ना तूटने की process है आपकी catabolism तो जब ज़ुडने की process ज़ादा होगी किसी भी organism की body में तो obviously उसकी growth वही होगी अब किसी की body तूटती जा रही है लगाता है तो उसकी तो retardation हो रही है ना growth ज़ादा है growth के increase in cell mass and increase in cell number अब कोई भी single organism कैसे reproduce करता है कैसे grow करता है sorry cell division के थूँ यानि कि वो divide करता है अपने cells को और वो grow करता है कोई भी single cell organism अब भीबा का example ले सकते हो और इस सब चीजों को हम lab में study करते हैं और count करते हैं cell number को और इससे हमें पता चलता है कि कोई भी cell एक particularly grow कर रहा है अब बात करते हैं अब अपनी बात कर लेता है human weeks के अदर human weeks के अदर में कैसे देखे जाती है cell growth cell division से okay cell division cycle हर किसी organism में चलती है हर लिविक organism में चलती है अब यहाँ पर plants के लिए अगर मैं बोलू plants कैसे grow करते हैं तो यहाँ पर एक cell मिलता है plants के पास जिसे हम बोलते है इसी property होती है जो कि plants continuously अपनी whole life तक grow करते रहते हैं लगातार रुकते नहीं है वो एक particular time के लिए लगातार वो grow करते रहते हैं उनकी पूरी life whole life वो grow करते हैं लेकिन कौन से points से अब यह तीन अलग अलग जगह पे plant के merishtem present रहता है जहां से plant grow करता है जो एक होता है आपका apical parishtem एक होता है आपका intercalory varishtem और लेटरल marishtem apical parishtem आपका peak पर होता है इक दब आपको यहाँ से grow करता है आपका पूरा ही plant तो 3 यह बरिसी स्रेम प्रशा कर लेका के लिए प्लाइश है अब बात कर लिए आप बेर आपे लाइश भी रहेँ किया मज़ेww तो देखो ग्रो रॉधर आपकी अरण ग्रॉम तरीकी के लाएश गया है from inside grow जितने भी cells है आपके जिसे कि hand के cells को suppose कर लीजे तो यह क्या करेंगे particular cell division cycle चलेगी इतके अंदर जो की यह cells का क्या होगा division होता रहेगा लगतार और आपकी जो hands के cell है वो लगतार grow करते रहेगी तो यह कहाँ से हो रहा है अब हमारे inside the body हो रही है अब बात करो अगर दूसरे category की जो कि आपका extrinsic growth यहाँ पर extrinsic growth को अब apparent growth कहते हैं क्यों कि यह growth from outside है जैसे कि suppose कर लीजे एक mud है और यहाँ पर यह बहुत सारा mud पड़ा हुआ है कहीं पर इस पर आके और उपर से mud इखटा हो रहा है तो यहाँ पर भी आप यह बोल सकते हो जो mass है ना cell का वो increase हो रहा है लेकिन यहाँ पर यह growth है from outside है mud के उपर और जादा चीजे इखटा हो रही है और mud आ रहा है तो यहाँ पर air के थुरू आ गया या किसी चीज के थुरू यहाँ collect हो रहा है mud तो यह क्या collection है growth है एक तरीके की यह भी growth है क्योंकि यहाँ पर mud साथ बहुत जादा collect हो रहा है इसे भी आप growth ही कहते है however यह non-living ठिक बे आपको जादा देखने के लिए बिलेगी तो यह living की characteristic feature नहीं है यह growth हो रही है होगी living organism के अंदर होगी living organism के अंदर है so on the basis of increase in mass both living and non-living exhibit growth okay so it cannot be taken as a defining property the next one is reproduction so if I talk about reproduction तो reproduction आपको कभी भी non-living organism नहीं मिलता है सिर्फ living organism नहीं मिलता है लिकित बहुत सारे living organism ऐसे भी है वर्ल्ड में जो की reproduce नहीं कर पाते है जैसे कि आपका mule हो गया जैसे कि खचर ठीक है so यह mule या फिर हिली यह सारे क्या है mule और हिली आपके inter-specific hybridization का पाट है okay so यह तो reproduce नहीं कर पाते है यह sterile होता है अब बहुत सारे human couples है वो भी sterile है ऐसी आपकी जो honeymoon में worker भी worker भी तो produce रीप्रोड्यूस ही नहीं कर पाती है तो बहुत सारे examples ऐसे भी है जो की reproduce नहीं कर पाते है living भी होने के बावजूद भी okay so हर living भी reproduce करें ऐसा possible नहीं है लेकिन non-living organism कब भी reproduce नहीं कर सकते so यहाँ पे reproduction also cannot be taken as a defining characteristic of living organism okay अब move करते आगे तो reproduction आपको दो अलग अलग तरीके का देखने के लिए मिलता है asexual और sexual तो asexual में आपका participation होता है सिर्फ एक पेरिट का और sexual में participation होता है आपके दो पेरिट का अब यहाँ पे जैसे की algae और fungi जो कि आपके lower plants है इसमें आपको asexual sports से reproduction देखने के लिए मिलती है hydra और yeast में आपको budding यह जो ऐसा कुछ budding structure जो होता है उसके थूँ आपको reproduction देखने के लिए मिलती है fragmentation यारि कि छोटे-छोटे parts में divide करना और reproduce करना उसके थूँ तो यह आपके फज़ा है और protein of moss में देखने के लिए मिलती है to regeneration यारि कि आप यह बोल सकते हो एक कोई भी छोटा सा part है उससे पूरी starfish का formation हो जाए एक स्टारफिश का formation हो जाए एक छोटे से उसके पार्ट से इसी वाले part से पूरा एक starfish का formation हो रहा है तो ऐसे कुछ चीज़े आपको starfish और planary area आपको देखने के लिए मिलती है starfish भी इसका example है तो यहां पर जितने भी आपके यह तो lower plants की बात होगे ठीक है lower plants और animals की यहां पर जुत्ते भी majority आपके higher plants और animals है जिनके अदर complexity काफी जादा है क्योंकि cells बहुत जादा organized है well organized cells है उनके अदर तो growth और reproduction यहां पर mutually exclusive event है okay कैसा है mutually exclusive event और यह भी आपका एक previous year question है जहाँ पर पूछा गयाता है कैसा event है तो कैसा event है mutually exclusive event अब बात कर लेता है metabolism की तो metabolism आपको unicellular organism में भी देखने लिए मिलता है multicellular organism में भी देखने लिए मिलता है however यहां पर metabolism एक defining character है किसी भी living organism का क्योंकि यहां पर कोई भी exceptions present नहीं है जैसे कि आपका reproduction में present थे यहां पर हर किसी living organism के अंदर आपको metabolism देखने के लिए मिलेगा however उसका amount आप बोल सकते हो किसी में कम metabolism होगा किसमें जादा metabolism देखने के लिए मिलेगा higher और बहुत जादा complexity वाले organism में आपको metabolism और जादा देखने के लिए मिलेगा लेकिन मिलेगा जरूर okay so exceptions यहां पर present नहीं है किसके अंदर metabolism के अंदर अब बात कर लेते हैं आपके non-living objects की तो यहां पे non-living objects कभी भी शोनी करते हैं आपके metabolism को हर एक organism जो की living है उसके अंदर आपको thousands of chemicals मिल जाएगे ज digestion में ही आपका अगर पूरा digestion पढ़ते हो तो आपको बहुत सारे chemicals पढ़ने के लिए मिलते हैं okay आपकी पूरी body में बहुत सारे chemicals present है ऐसी अगर बात करू प्लाट्स की तो बहुत सारे chemicals मिलते हैं present चोंकि photosynthesis, respiration, transcription, transpiration इन सारी चीजों में उनका part है बहुत important role play करते है, quotation की process ह होती है, तो यह सारी चीज़े plants में देखने के लिए मिलती है, same as animals भी आपको देखने के लिए मिलेगी metabolism की process, तो बहुत सारे chemicals हैं जो की continuously क्या होते रहते हैं, टूटते रहते हैं, बदते रहते हैं, इत सारी चीज़े process चलता रहता है, किसी भी living organism की body में, तो यह किसका part है metabolism का, तो जितना भी the sum total of all reactions occur inside the body of an organism is called metabolism, okay, so the next one is cellular organization, cellular organization मतलब कोई भी आपका जो cell है, कोई भी organism है, वो स्टार्ट करता है, एक single cell से, suppose कर लाता है, zygote, sperm और ओवब के combination से बना zygote, अब zygote कैसा होता है, universally deployed, यानिकि 2N इसकी ploid है आपको देखने के लिए मिलती है, तो यहाँ से zygote, एक single cell है, जो की किसी भी organism का formation करेगा, अब जितने भी cell zygote के अंदर present है, उसी से पूरा organism का formation होगा, तो यहाँ पर cell क्या है, एक basic और structural और functional unit है, सारे ही living organism की, और यही responsible है, total activity of the cell की, okay, तो यहाँ पर cellular organization भी क्या है, एक defining property है, किसी भी living organism की, तो अभी तक हमने दो आपकी defining properties देख ली, एक metabolism और दूसरा आपका cellular organization, हाईवर, growth and reproduction आपका defining property नहीं थे, अब बात कर लेते हैं, आपके consciousness की, so consciousness में questions पूछा जाता है, हमारा ability के हम जितना भी आपका environment है, stimuli उसे पहचान पाएं, तो यह सारी आपके animals में भी देखने के लिए मिलती है, आपको बहुत अथी तरीके से, और plants में भी देखने के लिए मिलती है, बस थोड़ा सा अलग type होता है वापे, देखो physical, chemical और biological हम respond कर पाएं अपने surrounding को, इसे हम क्या बोलते है, consciousness, अब देखो बहुत सारे animals के पास और हमारे पास भी देखो हम मैमल से हमारे पास भी बहुत सारे external stimuli को sense करने के लिए sense organ है, जैसे कि skin, eyes, nose, tongue, receptors present रहते हैं, जैसे कि antenna present रहते हैं आपके orthopods में, जैसे कि cockroaches में, okay, so यहाँ पर plants के पास भी ऐसे कुछ, वो sense कर लिता है आपके external environment, सारे stimuli को, कैसे जैसे कि temperature में change आया है, तो यह वो सारी चीज़े sense कर लिता है, sunlight, soil factor, soil factor depend करता है, कि soil का pH कितना है, quality अच्छी है, nutrients अच्छे है, soil में या नहीं, इन सारी चीज़ों पर soil factor depend करता है, water की quantity कितनी present है, pollutant को, pollutant को indicate बहुत easily करता है, वो lichen की growth से, जिस भी जगह पर, जिस भी environment में, सराउंडिंग में, जहाँ पर plant ग्रो कर रहे हैं, अगर वहाँ पर pollution जादा है, SO2 gas का, तो क्या होगा, वहाँ से, जितने भी trees हैं, उनके उपर से lichen नहीं मिलेगा, आपको lichen क्या है, mutualism है, आपका algae और fungi का mutualism है, यानि कि दोनों fungi और algae एक साथ रहती है, और एक साथ पूरा production करती है, पूरे plant की bark को cover कर लेती है, और growth करती है, तो इसे हम क्या बोलते हैं, lichen, और आपका bark कैसा हो जाता है, white हो जाता है, क्योंकि lichen white color का होता है, अब यहाँ पर ऐसी आपका plant, जो है, touch me not, जिसका नाम है, botanical name, it is mimosa pudica, तो mimosa pudica में आपको यह देखने के लिए मिलता है, जैसी आप उसे touch करोगे, touch me not, जिस plant का नाम है, तो क्या होता है, वो easily shrink कर जाता है, बहुत जल्दी से shrink कर जाता है, तो यह सारी movements आपको देखने के लिए मिलती है, यह आपका responding character है, आपके plants का, consciousness क्योंकि आपके plants में मिल रही है, ऐसी जो अगर बात करो human beings की, तो human beings में बहुत जादा आपको consciousness देखने के लिए मिलती है, क्योंकि हमारा nervous system है, बहुत जादा well developed है, और हमारे पास like, communicational skill भी बहुत जादा अच्छे है, क्योंकि हमारे पास complexity है, आपके सारी ही cells में, और इसलिए हमारे पास self consciousness present है, हाईवर आपके दूसरे living organism में self consciousness present नहीं है, हाईवर humans के अंदर आपको self consciousness की property देखने के लिए मिलती है, यहां पर जितने भी living organism है, वो self applicating है, evolving है, self regulating है, interactive system रखते है, external stimuli के साथ, okay adaptation कुछ शो करते है, homeostasis, homeostasis मतलब अपने environment, जितना भी आपका internal environment है, body के अंदर का environment, उसे constant रखने की कोशिश करते है, okay homeostasis, की जो property है, वो play करते है, अब यहां पर plants और animals के लिए, जैसे कि sunlight है, okay, और sunlight जितनी भी critical amount मिलता है, daytime में, day time में, जितना भी sunlight का, उस पर depend करता है, उनके reproduction का factor, okay, जैसे उसी time में वो flowering शो करेंगे, अगर वो plants है तो, और उसी time में animals दिखेंगे बाहर, उस time में, जिस time में उ तो photo period क्या होता है, critical amount होता है, कोई भी day length का, जहां पर कोई भी वो activity करते है, animals हो, या फिर वो plants हो, okay, reproduction की, seasonal period में, अब यहां पर photo periodism क्या है, जो की effect करता है day length को flowering plants की, तो इसके लिए हम बात करें है, सबसे पहले photo periodism, flowering के लिए, तो flowering effect होती है आपकी sunlight से, okay, तो यहां प आपका long day plant, जो की आपको short night plant जिने हम बोलते है, यह जो main example है, वो है summer ornamental, दूसरा है आपका short day plant, यानि की वो दिन में बहुत कम flowering show करेंगे, रात को flowering जादा show करेंगे, तो summer वाले plant तो ऐसे हैं, जो की रात को flowering कम show करते हैं, और दिन में flowering जादा show करते है, okay, यहां पर short day प्लांट में आपका आता है winter ornamental, इसका example है, day neutral plant कौन सो होते हैं, जो की उन पर depend नहीं करता है, यानि की वो एकदम सही सही आपको रात में flowering दे सकते हैं, दिन में flowering दे सकते हैं, दिन में जाद तर flowering करते हैं, वो रात को नहीं करते हैं, so इसका example किया है आपका tomato, okay, so यह त photoperiodism, यानि की photoperiodism के basis पे आपका चार पाच अलग-अलग classification animals का, सबसे पहले आते हैं आपके diureal plant, diureal plant वो plant, वो animals जो की आपके active रहते हैं during daytime, daytime में जो की active रहते हैं, तो जादे था जितने भी animals आपके पास आस-पास दिखते हैं आपको, वो diureal होते हैं, okay, then आपके आते ह जो की आपके राथ को active रहते हैं, जैसे की most important example, nocturnal, आपके mosquitoes भी हो सकते हैं, कुछ-कुछ-कुछ-मस्की आपके nocturnal होते हैं, और cockroaches, cockroaches, cockroaches के से होते हैं, आपके nocturnal animal है, then आपका 3rd one is, aureolar animal, aureolar animal के होते हैं आपके active during the dawn, तो यह dawn time में, यहानि की sunset, sunrise से, पेले-पेले उतना भी time होता है, उस time में भिल्कुल active है तो twillight, जैसे हम भोलते है ताइम, उस time में अ क्वारियोलर वाले आपके animals, then Vesparal, Vesparal animal active है during dusk, dusk time के होता है आपका sunset हो गया, sunset के बाल midnight तक, जितना भी timing है उसे हम क्या बोलते हैं dusk, तो dusk के timing में जो animals एकटिव रहते हैं वह ताइमके व्यस्पिरल अनिमल्स एणे स्व स्कूल औल को आपके आनिमल्स वह घ्या जोकि आयाइक्टिव रहते हैं दियुरिग पि दॉसért पि घ्यार रहते हैं आपका आपके आनिमल्स जोकि क्रस्प लग्याuet सबस्क्राइल से आपके अच्छी तर cowboy की प्रॉपर्टी रखते हैं और इसलिए कॉंशिसनेस क्या एक डिफाइडिंग प्रॉपर्टी है किसी भी लिविंग ऑर्गानिजम की तो कोई पेशेंट अगर कोमा में है और सपोर्ट कर रख्या हमने उसे मशीन से जो से के वेंटलेटर से और उसका जो रिप्लेस कर देग प्रॉपर्टी नहीं है और सेल्फ कॉंशिसनेस किस में होती है लिविंग ऑर्गानिजम में होती है इसलिए हम क्या बोलेंगे वो जो अर्गानिजम है और यह वाला जो क्वेश्चन है वो 2016 में आ चुका है ओके आपके एक्जाम में तो यह पूचा गयता है उसको हम क्या मतलब वो उसे supposed to dead बोलेंगे या उसे बोलेंगे कि वो survive कर रहा है और उसके अंदर वो एक living organism है तो हम क्या बोलेंगे it's supposed to be dead okay so यह आपके NCRT की लाइन थी so I hope यह वाला जो पार्ट था यह पार्ट वन था next पार्ट में हम कवर अप करेंगे आपके पूरे ही like कैसे आपका पूरा हिरार्की आपको देख्टी के लिए मिलता है the living organism में living world के अंदर so I hope यह वाला वीडियो यह वाला पार्ट अपको अच पारे ही नोट्स प्रवाइड हो जाएंगे okay thank you for watching this video